प्रिय दर्शकों नमस्कार। चल रहे कोविड महामारी के मद्देनज़र आपसे अनुरोध किया जाता है कि कोविड उपयुक्त व्यवहार का पालन अवश्य करें, जैसे कि मास्क पहनना, नियमित रूप से हाथ धोना, उचित शारीरिक सामाजिक दूरी बनाए रखना और भीड़ भाड़ वाली जगहों से बचना। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। सेल राउरकेला इस्पात संयंत्र के हॉट स्ट्रिप मिल ने पहली बार उच्च phosphorus H R N O coil roll किया और SAIL RSP के इस्पात शहर का पहला निगरानी लेखा परीक्षा I S O नौ हज़ार एक दो हज़ार पंद्रह क्यू एम एस और I S O चौदह सौ एक चौदह हज़ार एक दो हज़ार पंद्रह ई एम एस आयोजित। अब समाचार विस्तार से। सेल वैश्विक बाजार में बढ़त हासिल करने के लिए अपने उत्पाद समूह में सुधार के लिए लगातार प्रयास कर रहा है। हाल ही में SAIL R D C I S Ranchi और राउरकेला इस्पात संयंत्र के हॉट स्ट्रिप मिल एक के संयुक्त प्रयासों से पहली बार सफलतापूर्वक high phosphorus hot rolled non orient H R N O coil roll किया। इससे ट्रांसफार्मर और विद्युत मोटर जैसे विद्युत उपकरणों का निर्माण के लिए उपयोग होने वाली cold rolled non orient C R N O का उत्पादन की उत्पादन किया जाएगा। गौरतलब है कि सेल के एवं RSP के अनुसंधान और विकास गतिविधियां आत्मनिर्भर भारत के सपने एवं मिशन को मजबूत करने और साकार करने में मदद करेगी। आरडीसीआईएस के साथ सीआरएनओ के उच्च ग्रेड विकसित करने के लिए एक परियोजना शुरू की गई थी, जिसमें फास्फोरस के अतिरिक्त सीआरएनओ स्टील में आवश्यक फास्फोरस की तुलना में कम सिलिकॉन सामग्री के साथ फास्फोरस अतिरिक्त से प्रेरित प्रतिरोधकता में वृद्धि के साथ कम कोर हानि गुण हो। स्टील का उत्पादन RSP के स्टील मेल्टिंग शॉप एक में किया गया। आरडीसीआईएस द्वारा विकसित उच्च फास्फोरस एचआरएनओ की रोलिंग के लिए प्रक्रिया चार्ट की समीक्षा एचएसएम के साथ सीआरसीएल टीम द्वारा की गई थी। फर्नेस जोनल तापमान आर दो तापमान, फिनिशिंग और कॉइलिंग तापमान, रीहीटिंग फर्नेस में रिटेंशन टाइम, रफिंग एवं फिनिशिंग मिल में ड्राफ्ट शेड्यूल, मिल स्पीड आदि जैसे विभिन्न मापदंडों पर चर्चा की गई और मिल और प्रक्रिया की आवश्यकता के अनुसार ठीक-ठाक किया गया।
फास्फोरस को शून्य दशमलव एक से शून्य दशमलव एक पाँच प्रतिशत तक मिलाने से F E C S I चरण आरेख इस हद तक संशोधित हो जाता है कि गर्म रोलिंग के दौरान मिल में प्रत्याशित उच्च भार के साथ दोहरे चरण में उच्च फास्फोरस H R N O steel को रोल करने की आवश्यकता होती है। इसके लिए उच्च तापमान पर और मिल में बिना किसी रुकावट के स्टील को संसाधित करने के लिए पर्याप्त निवारक उपाय किए गए थे। 22 जुलाई 2021 को एच एस एम एक में प्रथम उच्च phosphorus H R N O steel heat का ट्रायल रोलिंग शुरू किया गया था। फर्नेस में स्क्रैप चार्जिंग से लेकर कॉयलर से तैयार कॉयलर डिस्चार्ज तक की सभी पूर्व निर्धारित मापदंडों पर बारीकी से निगरानी की गई। हीट से सभी पाँच स्लैबों को एच एस एम एक में एच एस एम एक की टीम द्वारा उप महाप्रबंधक H S M Shri D Dutt के नेतृत्व में सफलतापूर्वक निष्पादित किया गया था। टीम के मुख्य सदस्य में आरसीएल के मुख्य महाप्रबंधक श्री आतिश चंद्र सरकार और महाप्रबंधक Shri Chandan Samal, hot strip mill के महाप्रबंधक श्री डी के यादव, महाप्रबंधक श्री एच एस अल्हाबादी, सहायक महाप्रबंधक श्री एम पी महांती तथा एस एस एम के महाप्रबंधक प्रभारी श्री चितरंजन मिश्र शामिल थे। आगे चलकर इन कॉइल को S S M silicon steel mill में रोल कर सी आर एन ओ में बदल दिया गया। इन सी आर एन ओ के कॉइल के लिए हासिल की गई गुण स्वभाव को मापा जाएगा और पुष्टि होने पर इस नए ग्रेड का व्यवसायीकरण किया जाएगा। सी आर एन ओ स्टील का मुख्य लाभ लो कोर लॉस है। सी आर एन ओ स्टील के विभिन्न ग्रेड को वॉट हानि गुणों की डिग्री के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। चुंबकीय गुणों को प्राप्त करने के लिए उच्च सिलिकॉन तत्व और संबंधित प्रक्रिया के कारण सी आर एन ओ स्टील के उच्च ग्रेड के उत्पादन की लागत बढ़ जाती है। यह प्रयास निश्चित रूप से संयंत्र के लिए एक उच्च मूल्य प्राप्त करने में मदद करेगा। सेल राउरकेला इस्पात संयंत्र के इस्पात शहर का I S O नौ हज़ार एक दो हज़ार पंद्रह क्यू एम एस और I S O चौदह हज़ार एक दो हज़ार पंद्रह ई एम एस का पहला निगरानी लेखा परीक्षा 6 अगस्त को समाप्त हुआ। कार्यपालक निर्देशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री पी के सतपति ने उद्घाटन एवं समापन सत्र की अध्यक्षता की। इसमें लेखा परीक्षकों, विभागाध्यक्ष और ऊर्जा प्रबंधन विभाग, एच आर डी सेंटर, नगर इंजीनियरिंग, नगर सेवाएँ और सी एस आर के वरिष्ठ अधिकारी शामिल हुए। समापन सत्र में संबोधित करते हुए श्री सतपति ने संयंत्र की विश्वसनीयता बढ़ाने में मदद करने के लिए पद्धति और प्रक्रियाओं की सफल सावधानीपूर्वक लेखा परीक्षा कराने वाले लेखा परीक्षकों को धन्यवाद दिया। उन्होंने लेखा परीक्षकों को आश्वासन दिया कि लेखा परीक्षा के निष्कर्षों और उनके द्वारा उठाए गए मुद्दों का आवश्यक अनुपालन और कार्यान्वयन के प्रति ध्यान रखा जाएगा।
लेखा परीक्षकों ने सामूहिक रूप से अपना सहयोग देने के लिए धन्यवाद दिया और आगे सुधार के लिए लेखा परीक्षा के निष्कर्षों पर विस्तार से चर्चा की। मेसर्स टीयूवी के मुख्य लेखा परीक्षा श्री एल सी जैन और लेखा परीक्षक श्री एस एस सोनी द्वारा लेखा परीक्षा किया गया। लेखा परीक्षा के दायरे में विद्युत, पानी, सिविल इंजीनियरिंग, मेंटेनेंस, सार्वजनिक स्वास्थ्य, उद्यान कृषि, क्रीड़ा, राउरकेला हाउस, इस्पात हिल व्यू, समाज कल्याण में सेवाएं और सीएसआर गतिविधियों का प्रावधान शामिल है। कार्यक्रम का संचालन महाप्रबंधक बीई सुश्री चैताली दास ने किया। एक बार फिर आपसे अनुरोध है कि मास्क अवश्य पहनें, नियमित रूप से हाथ धोएं, उचित दूरत्व बनाए रखें और जहां तक संभव हो भीड़ भाड़ वाली जगहों से बचें। सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। आज के हिंदी समाचारों में बस इतना ही। नमस्कार।